Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। 69 बीपीएससी का जो पेपर है वो 30 सितंबर को है और हमारे चैनल द्वारा सारे सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और साथ में आने वाले संभावित क्वेश्चन हम लोग टॉपिक वाइज आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं। आज हम लोग बिहार जो है स्पेसिफिक जो है करंट अफेयर की बात करेंगे, वो भी बिहार में प्रथम। ठीक है, ये मैराथन क्लास है आज और हम लोग बिहार स्पेशल जो है आज बिहार स्पेशल के करंट अफेयर देखेंगे और ख़ास करके बिहार स्पेशल के अंतर्गत बिहार में प्रथम किन किन चीज़ों में करंट अफेयर के अंतर्गत बिहार प्रथम स्थान पर आया है, हम उनकी चर्चा आज आप लोगों से करेंगे। बिल्कुल ये मैराथन क्लास है और इसी तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहेगी। ठीक है, हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर और, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास लगातार आपको मिलती रहे। ठीक है, शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, बिहार का पहला बैडमिंटन एकेडमी कहाँ खुलेगा? तो ये भागलपुर में खोला जाएगा, वो भी बिहार का पहला है। मैंने आपसे पहले बोला, सारे प्रथम हम बात करेंगे जो बिहार में पहले होंगे उन्हीं की बात करेंगे और यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे, याद रखिएगा। तो पूछा जाएगा बिहार का पहला बैडमिंटन एकेडमी कहाँ खुल रहा है, तो ये भागलपुर में खोला जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा जो है याद रखिएगा भागलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का पहला ओडीएफ मॉडल प्रखंड किसे घोषित किया गया है? इस्माइलपुर प्रखंड जो है भागलपुर में, इस्माइलपुर प्रखंड है भागलपुर में है, जिसे ओडीएफ घोषित किया गया है। और ओडीएफ का फुल फॉर्म है ओपन डिफेक्शन फ्री, खुले में शौच से मुक्त जो है ये प्रखंड घोषित किया गया है भागलपुर, वो भी बिहार का पहला है। तो आपसे ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जल जीवन सर्वेक्षण 2023 के तहत बिहार के किस जिले को प्रथम स्थान मिला है? तो जल जीवन सर्वेक्षण जो हुआ है 2023 का, उसके तहत बिहार का कौन सा जिला है जिसे प्रथम स्थान मिला है और वह है समस्तीपुर। तो समस्तीपुर को पहला स्थान मिला है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला वन्य जीव अस्पताल किस जिला में खोला जा रहा है? मुजफ्फरपुर में। ये सारे बिहार में प्रथम करंट अफेयर के अंतर्गत है और बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। तो बिहार का पहला वन्य जीव अस्पताल कहाँ खुल रहा है? मुजफ्फरपुर में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का, बिहार के किस गांव को पहला स्मार्ट विलेज के रूप में विकसित किया जाएगा? बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो किस गांव में और वो गांव किस जिले में है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो बाबरचक गांव है बांका में, जिसे जो है बिहार का पहला जो है स्मार्ट विलेज के रूप में विकसित किया जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा बांका, बाकरचक गांव। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत का दूसरा, भारत का दूसरा सबसे बड़ा हड्डी अस्पताल का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? पटना में किया जा रहा है। ठीक है, भारत का ये दूसरा है, ये भी याद रखिएगा, और बिहार का ये पहला है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो ये पटना है। नेक्स्ट है, बिहार का सबसे बड़ा ब्लड बैंक कहाँ बनाया जा रहा है? तो बिहार का सबसे बड़ा जो है ब्लड बैंक कहाँ बन रहा है? मुजफ्फरपुर में बन रहा है। इसका आंसर जो होगा मुजफ्फरपुर होगा। नेक्स्ट है, भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी ऊंची प्रतिमा बिहार में कहाँ बनाई जा रही है? हिसुआ नवादा में। तो याद रखिएगा हिसुआ नवादा में, और साथ में जो है कहाँ पर, तो ये बोध गया में भी बन रहा है। क्या बुद्ध की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किया गया है। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले से नेपाल के बीच पहली मालगाड़ी चलाई गई है? ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन रेल वाले ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये अररिया से जिला के जो है कहाँ से, तो ये नेपाल में है बथनाहा, बथनाहा तक जो है ये पहली मालगाड़ी चलाई जा रही है नेपाल में। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो है ये 99% चांस है कि ये क्वेश्चन पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में पहली वंदे भारत एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक चलाई गई है? पटना से रांची तक। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ट्रेनों से जुड़े हुए एक, एक दो क्वेश्चन करंट अफेयर में हमेशा रहते हैं और हर एग्जाम में रहते ही हैं। नेक्स्ट है, बिहार का पहला वाहन ऑटोमेटिक फिटनेस जांच केंद्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? बिहटा पटना में स्थापित हो रहा है। ठीक है, ये भी बिहार का पहला है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला डाक निर्यात केंद्र कहाँ खोला जाएगा? जीपीओ पटना में खोला जाएगा। भारत का, वो भी बिहार का है, पहला डाक केंद्र है। तो इसका आंसर हो जाएगा जीपीओ पटना में। ठीक है, नेक्स्ट है, पूर्वी भारत का पहला मातृत्व देखभाल कौशल संवर्धन केंद्र कहाँ खुल रहा है? पटना में खुल रहा है। तो इसका भी आंसर ये पटना में होगा। नेक्स्ट है, बिहार में पहली बार हाइड्रोपोनिक विधि से पत्तेदार सब्जियों की खेती की शुरुआत किस जिले से की गई है? नालंदा से। हाइड्रोपोनिक विधि क्या होती है? तो इस विधि में जो है क्या करते हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं, यह है हाइड्रोपोनिक विधि। तो इसमें जो है क्या करते हैं, ये पाइप है और इन पाइपों में पानी भरा होता है और सारे न्यूट्रिशन इसमें डाल देते हैं, इसमें मिट्टी नहीं होती है। इसी को हाइड्रोपोनिक खेती कहा जाता है और इसी में जो है पौधों को उगाया जाता है, आप ये देख सकते हैं। ठीक है, तो इस विधि की शुरुआत बिहार में की गई है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसको मैंने विजुअली इसलिए दिखाया जिससे आपको ये चीज़ें बिल्कुल याद रहें। तो सारे न्यूट्रिशन डाल दिए जाते हैं, इसमें पाइपलाइन है, इसमें पानी भरा होता है और सारे न्यूट्रिशन होते हैं, मिट्टी नहीं होती। और हाइड्रोपोनिक कृषि में मिट्टी का यूज नहीं किया जाता है। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको अच्छे से याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का पहला राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमशीलता और प्रबंधन संस्थान की स्थापना कहाँ की गई है? हाजीपुर वैशाली में। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला फल और सब्जी के लिए निर्यात सेंटर कहाँ बनाया जा रहा है? पटना में। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चन बिहार में पहले हैं। नेक्स्ट है, गरुड़, जो गरुड़ गिद्ध होते हैं उनकी जनगणना कराई गई है। तो गरुड़ गणना रिपोर्ट 2022-23 के अनुसार भारत के किस राज्य में गरुड़ों की संख्या सबसे ज्यादा है? बिहार में। और ये भी याद रखिएगा, गुप्त काल जो बिहार भारत का गुप्त काल था जिसका शासन बिहार से शुरू होता है, उनका राजकीय चिन्ह गरुड़ ही था, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले में गरुड़ सर्वाधिक पाए गए हैं? तो भागलपुर में। पूरे देश में बिहार में और बिहार में भागलपुर में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार का पहला साइबर थाना किस जिले में खोला गया है? तो ये पटना में खोला गया है साइबर थाना, वो भी बिहार का। नेक्स्ट है, हाथी पांव मरीजों को दिव्यांगता की श्रेणी में जोड़ने वाला बिहार का पहला जिला कौन सा है? पूर्णिया। हाथी पांव नामक एक रोग हो जाता है जिसमें पैर सूज जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में जो है उसको दिव्यांगता की श्रेणी में शामिल कौन किया है? पूर्णिया ने शामिल किया है। ये बिहार का पहला जिला बना है ऐसा करने वाला। नेक्स्ट है, अफ्रीका के सबसे ऊंचे पर्वत माउंट किलिमंजारो पर चढ़ने का रिकॉर्ड बिहार के किस पर्वतारोही ने बनाया है? तो ये लक्ष्मी झा ने बनाया है। और किलिमंजारो कहाँ है? तो ये अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत है, ये तंजानिया में स्थित है। ठीक है, तो इस पर लक्ष्मी झा चढ़ने वाली जो है ये बिहार की पर्वतारोही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले में राज्य का चौथा एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है? और वो है पूर्णिया। ठीक है, तो इसके पहले जो है दरभंगा में, गया में और पटना में जो है तीन जो है एयरपोर्ट बन चुके हैं और चौथा पूर्णिया में बन रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा जो है पूर्णिया। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण एनजीटी ने बिहार सरकार को किस नदी में घड़ियाल वन्यजीव अभ्यारण्य बनाने का निर्देश दिया है? तो एनजीटी ने जो है जो है सोन नदी में घड़ियाल वन्यजीव अभ्यारण्य बनाने का निर्देश बिहार सरकार को दिया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पर्यावरण की दृष्टि से आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार का दूसरा एथेनॉल प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया है? मोतीपुर मुजफ्फरपुर में। पहला कहाँ है? पूर्णिया में, और दूसरा मुजफ्फरपुर के मोतीपुर में किया गया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार दिवस 2023 का थीम क्या था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। बिहार दिवस 2023 का थीम क्या था? युवा शक्ति बिहार की प्रगति। तो युवा शक्ति बिहार की प्रगति जो है इस बार बिहार दिवस 2023 का तेईस का थीम था, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, भारतीय डाक विभाग ने बिहार के किस कृषि उत्पाद पर पांच रुपए का डाक टिकट जारी किया है? मुजफ्फरपुर का शाही लीची। तो मुजफ्फरपुर की जो शाही लीची है उसके लिए भारतीय डाक विभाग ने पांच रुपए का डाक टिकट जारी किया है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है।
नेक्स्ट है, बिहार सरकार ने अपने किस प्राधिकरण को स्वायत्त संस्था के रूप में कानूनी मान्यता दे दी है? तो बिहार राज्य खेल प्राधिकरण को जो है ये एक तरह से ऑटोनॉमी बॉडी बना दी गई है। अब ये कुछ निर्णय अपना स्वयं ले सकते हैं, सरकार की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट है, बिहार का पहला ऑक्सीजन पार्क किस जिले में बनाया जा रहा है? थावे गोपालगंज में। तो गोपालगंज जिला है और थावे स्थान है, क्योंकि आजकल बीपीएससी में करंट अफेयर में स्थान भी पूछ देते हैं। तो ऑक्सीजन पार्क पहला कहाँ बन रहा है? तो ये थावे गोपालगंज में बन रहा है। तो इसका आंसर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गोपालगंज। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में राज्य का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब लगाया खोला जा रहा है? ये पटना में। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और सब बिहार में प्रथम की हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट है, बिहार के किस रेलवे स्टेशन पर पहला ब्रेल लिपि मैप लगाया गया है? पटना जंक्शन पे। ब्रेल लिपि लेप, लेप लिपि जो होता है उनकी किसके लिए होता है? जो आंख के अंधे होते हैं तो छू करके उसका जो है पता लगाने का प्रयास करते हैं, लिख उसको पढ़ते हैं छू करके, तो उसे हम ब्रेल लिपि कहते हैं। नेक्स्ट है, बिहार का पहला fire brigade training institute centre कहाँ खोला जाएगा? बेहटा पटना में खोला जाएगा। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, एवरेस्ट बेस कैंप तक पहुंचने वाली बिहार की पहली महिला कौन बनी है? लक्ष्मी झा। तो लक्ष्मी झा सहरसा की रहने वाली हैं और इन्होंने अभी किलिमंजारो पर भी चढ़ाई किया था और माउंट एवरेस्ट भी इन्होंने चढ़ाई किया है। तो ये सहरसा की रहने वाली है लक्ष्मी झा। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत हर घर नल का जल पहुंचाने वाला बिहार का पहला जिला कौन बना है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये है आपका अरवल है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक कब से बैन किया गया है? 1 जुलाई 2022 से। तो 1 जुलाई 2022 से पूरे भारत में सिंगल यूज प्लास्टिक बैन है, तो बिहार में भी इसी डेट को माना जाता है। नेक्स्ट है, बिहार का चौथा कृषि रोड मैप कब से लागू हुआ है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। 99% चांस है क्वेश्चन आने का। तो बिहार का चौथा कृषि रोड मैप कब शुरू हुआ? 1 अप्रैल 2023 से। 1 अप्रैल 2023 से बिहार का चौथा कृषि रोड मैप लागू कर दिया गया है। नेक्स्ट है, बिहार का चौथा कृषि रोड मैप किस अवधि के लिए होगा? अवधि भी पूछा जा सकता है। तो 1 अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2028 तक, तो ये 5 साल के लिए जो है कृषि रोड मैप तैयार किया गया है बिहार में, खास करके कृषि उत्पादन को बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट है, अल्ट्रा फास्ट 5G सेवा की सुविधा देने वाला बिहार का पहला हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो यह हो गया है पटना हवाई अड्डा 5G सेवा देने वाला। ठीक है, ये भी बिहार का पहला हवाई अड्डा है। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार की सबसे बड़ी पेयजल पाइपलाइन योजना कौन सी है? तो गंगा जल आपूर्ति योजना। गंगा जल आपूर्ति योजना को बिहार की सबसे बड़ी पेयजल पाइपलाइन योजना घोषित किया गया है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा गंगा जल आपूर्ति योजना।
नेक्स्ट है, बिहार के सभी विद्यालयों में किस दिन नो बैग डे घोषित किया गया है? प्रत्येक शनिवार को। तो प्रत्येक शनिवार को बिहार के बच्चे बैग लेके स्कूल नहीं जाते हैं, वैसे जाते हैं, खेल कूद करके चले आते हैं। नेक्स्ट है, बिहार के सबसे बड़े इस्कॉन मंदिर का लोकार्पण किस शहर में किया गया है? पटना। तो यह रूस के लोगों द्वारा जो है ये ये काम किया जाता है और ये भगवान कृष्ण का मंदिर बनाते हैं, उसको हम इस्कॉन मंदिर कहते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा पटना। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में राज्य का दूसरा डॉप्लर रडार लगाने की घोषणा की गई है? पूर्णिया। तो पूर्णिया में घोषित किया गया है दूसरा डॉप्लर रडार लगाने का, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजपुरी का पहला ओटीटी ओटीटी ऐप किस नाम से लॉन्च किया गया है? चौपाल नाम से, ठीक है। तो चौपाल नाम से भोजपुरी का पहला ओटीटी जो है ऐप लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा बिहार का सबसे बड़ा परीक्षा भवन पच्चीस हजार सीट का कहाँ बनाया जा रहा है? पटना में। तो बिहार जो है विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा सबसे बड़ा परीक्षा केंद्र बनाया जा रहा है कि बिहार में ही पच्चीस हजार बच्चों का एग्जाम एक ही सेंटर पे करा लिया जाए, तो ये अच्छी सुविधा है बच्चों के लिए, तो इसका हो जाएगा पटना। नेक्स्ट है, बिहार का पहला पानी में तैरता हुआ सोलर प्लांट कहाँ लगाया जा रहा है? तो ये दरभंगा में लगाया जा रहा है। ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा भी गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलबरी सिल्क की पहली कंपनी बिहार में कहाँ खोली गई है? पूर्णिया में खोली गई है, तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्णिया। नेक्स्ट है, बिहार में कहाँ राज्य का पहला जैविक खेती मॉडल प्रशिक्षण केंद्र बनाया जाएगा? तो यह फतुहा पटना में। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सब बिहार में प्रथम के ही क्वेश्चन है, तो ये अपने आप में बहुत ही सारे महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला जैव विविधता पार्क कहाँ खोला गया है? अररिया में खोला गया, कोई कल्पना भी नहीं कर सकता है। ये किशनगंज के पास अररिया है, बिल्कुल नेपाल की सीमा से लगता है, और वहाँ पर जो है पहला जैव विविधता पार्क खोला गया है, वो भी बिहार का, सबसे बड़ी बात ये है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला ट्रैफिक पार्क किस जिला में बनाया जा रहा है? पटना में, तो इसका आंसर हो जाएगा पटना। नेक्स्ट है, बिहार के किस पर्यटन स्थल पर राज्य का पहला व्याख्यान बनाया गया है? तो याद रखिएगा जू सफारी राजगीर, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा जू सफारी राजगीर। नेक्स्ट है, इकतालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में किस पवेलियन को रजत पदक दिया गया है? बिहार के। तो ये जो है अंतर्राष्ट्रीय जो मेला लगा था दिल्ली में, तो बिहार के पवेलियन को जो है रजत पदक दिया गया है। नेक्स्ट है, इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट डाटाबेस सेवा शुरू करने वाला बिहार का पहला जिला कौन है? नालंदा। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार कैबिनेट के फैसले के अनुसार खेल प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन होंगे? तो ये मुख्यमंत्री होंगे। ये 99% चांस है क्वेश्चन आने का, ठीक है, कि बिहार कैबिनेट की जो फैसले होंगे उसमें खेल प्राधिकरण का भी फैसला कौन लेगा? मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में लिया जाएगा।
नेक्स्ट है, अमृत सरोवर निर्माण के तहत बिहार में सर्वाधिक सरोवर का निर्माण किस जिले में हो रहा है? कटिहार में किया गया है। तो भारत सरकार की एक योजना है अमृत सरोवर, अमृत सरोवर योजना, और गांव में इसके लिए तालाब खोले जाते हैं, उनकी खुदाई होती है या जो तालाब पहले से उनका सुंदरीकरण कराया जाता है। तो कटिहार बिहार में सबसे अधिक सरोवर निर्माण करने वाला जिला बन गया है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ बनेगा? जेतिया गांव पटना में बनेगा। लॉजिस्टिक जो है पार्क बन रहा है बिहार में, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री गतिशक्ति योजना के तहत पूर्व मध्य रेलवे का पहला गतिशक्ति कार्गो टर्मिनल कहाँ शुरू किया गया है? बरौनी, बेगूसराय के बरौनी में ये शुरू किया गया है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र कहाँ खोला गया है? भागलपुर में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण याद रखिएगा। तो बिहार का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र भागलपुर में खोला गया है, ठीक है। और नेक्स्ट है, देसी नस्ल की गायों का संरक्षण और संवर्धन करने के लिए बिहार में गोवंश विकास संस्थान की स्थापना कहाँ की गई है? पटना में की गई है। तो गोबस, गोवंश विकास संस्थान बनाया गया है बिहार में, कहाँ पर? पटना में, गायों की सुरक्षा के लिए, वो भी देसी गायों की। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, बिहार में पहली बार किस जिले के पुलिस द्वारा पेड़ों का ऑडिट कराया गया है? यह है अरवल। अरवल के जो है पुलिस द्वारा पेड़ों की ऑडिटिंग कराई गई है, उनकी गिनती कराई गई है। और नेक्स्ट है, बिहार में किस धाम का विकास हरिद्वार के हर की पैड़ी की तर्ज पे किया जाएगा? तो यह है सिमरिया धाम बेगूसराय में, ठीक है। तो हरि की पैड़ी कहाँ है? जो है हरिद्वार में है, तो उसी की तर्ज पर वहां भी विकास किया जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार में नीलगाय शोध संस्थान की स्थापना कहाँ की जाएगी? डुमराव बक्सर में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण याद रखिएगा, नीलगाय का शोध संस्थान बन रहा है बिहार के डुमरिया में, ये भी बिहार का पहला है। नेक्स्ट है, बिहार राज्य मानसिक स्वास्थ्य और संवर्धन विज्ञान संस्थान का उद्घाटन कहाँ किया गया है? कोई कोइलवर भोजपुर में किया गया है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना कब शुरू की गई है? ये बहुत, बहुत महत्वपूर्ण है, बार पंद्रह सितंबर 2022 को। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का पहला IT model room कहाँ निर्मित किया जा रहा है? गया में। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना कब से कब लागू किया जाए, किया जाएगा? तो मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना ये बिहार की योजना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। दो हज़ार बाईस तेईस से दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक ये योजना शुरू की जाएगी, मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये डेट आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, बिहार में शराबबंदी कानून का उल्लंघन करने वालों को गिरफ्तारी के लिए कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? ऑपरेशन प्रहार। ऑपरेशन प्रहार के तहत जो लोग शराबबंदी का उल्लंघन कर रहे हैं उनको गिरफ्तार किया जा रहा है और उन्हें जेल में डाला जा रहा है।
नेक्स्ट है, गंगा जल आपूर्ति योजना के लिए पाइपलाइन की शुरुआत की कुल लंबाई कितनी है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो गंगा जल आपूर्ति योजना की शुरुआत की गई है पाइपलाइन के माध्यम से और एक सौ इक्यावन किलोमीटर की ये पाइपलाइन है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, नेक्स्ट है, हर घर गंगा जल आपूर्ति योजना के तहत प्रत्येक घर में प्रतिदिन कितने लीटर शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जाएगा? 135 लीटर जल सबके घर में इस योजना के तहत सबको उपलब्ध कराया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का पहला four lane greenfield expressway कहां से कहां बन रहा है? औरंगाबाद से दरभंगा और पटना के बीच में। ठीक है, तो अगर इसको एक मैप के थ्रू हम बिहार के समझें तो आप ये समझ सकते हैं बिहार का मैप है, तो यह याद रखिएगा औरंगाबाद, औरंगाबाद से पटना, पटना से दरभंगा, ये जो है फोर लेन का ग्रीन जो है एक्सप्रेसवे बन रहा है। नेक्स्ट है, बिहार का पहला advance trauma life support lab कहाँ निर्माण किया जा रहा है? तो इसका निर्माण आईजीआईएमएस पटना में किया जा रहा है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बिहार के किस खिलाड़ी ने लॉन बाउल्स में सिल्वर मेडल जीता है? तो ये चंदन कुमार सिंह मुंगेर के रहने वाले हैं, इन्होंने राष्ट्रमंडल के खेल में ये जीता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस स्टेशन का नाम बदलकर बाबा ब्रह्मेश्वर नाथ रेलवे स्टेशन करने की घोषणा की गई है? तो रघुनाथपुर रेलवे स्टेशन। ठीक है, तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, आउटलुक ट्रेवलर अवार्ड 2022 में किस, किसे सर्वश्रेष्ठ आध्यात्मिक स्थल का सम्मान दिया गया है? बोध गया को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है बिहार के पर्पज से। नेक्स्ट है, बिहार में भगवान शिव की सबसे ऊंची 111 फीट प्रतिमा किस जिले में लगाई जाएगी? सासाराम में लगाई जाएगी। तो ये क्वेश्चन भी ऐसे पूछे जा रहे हैं आजकल एग्जामों में। नेक्स्ट है, समाधान यात्रा की शुरुआत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 4 जनवरी 2023 को कहां से की है? तो वाल्मीकि नगर चंपारण, पश्चिमी चंपारण से समाधान यात्रा की शुरुआत नीतीश कुमार के द्वारा की गई है। किस डेट को? तो 4 जनवरी 2023 को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का पहला सिल्वर सफारी कहाँ शुरू किया गया है? दुर्गावती जलाशय कैमूर में। ठीक है, तो ये 75 क्वेश्चन मैराथन क्लास के तहत आपको लोगों को मैंने पहुंचा दिया है। अगला वीडियो फिर 2 दिन के बाद आपको मिलेगा मैराथन क्लास का, फिर 75 क्वेश्चन की हम लोग चर्चा यहाँ पर फिर करेंगे जो बिहार में प्रथम है। ठीक है, आपको यहीं से सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। और कल जो है, कल या परसों में हम लोग जो है एक टेस्ट भी करेंगे बीपीएससी स्पेशल का। ठीक है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप जरूर कमेंट करके पूछिएगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। Okay, thank you.